लोटस आयरवेदा इंडिया में आपका फिर्शे स्वागत है मैं हूं उत्पर्चोद्री आज हम बात करेंगे कंदे की नसों में दर्द के क्या लक्षण होते हैं और इसका एलाज कैसे करें तो आए शुरू करते हैं आज का वीडियो कई बार गलत तरह से सोने से या गलत एक समस्या जरूर होई होगी दरसल कंदे में दर्द की समस्य एक आम समस्य है अधिक तरल लोगों को सूजन और कंदे की मास पेसियों में चोट लगने की बज़े से भी दर्द होने लगता है इसके अलाबा नसों में रुकाबट वा सूजन के कारण भी आपको कंधा दर्द हो सकता है नसों में सूजन होने पर अक्षर लोग घरिली उपायों को अपनाते हैं और कंदा दर्द होने पर बाम यसे काई करने लगते हैं इस उपाई से भले ही आपको कुछ समय की आराम मिल जाए लेकिन इस दर्द का इलाज कराना बेहद जरूरी है कंदे की नस्व में दर्द होने के कई कारण होते हैं इस रोक का इलाज कई तरह से दबाओं और थहरूपी के माद्यम से किया जा सकता है बेक्तिको कंदे की नस्व में दर्द की समस्या को नजर अंदाज नहीं करना चाहिए इस से कई अन्य समस्या होने की समामना का ख़तरा बना दैता है अब कंदे की नस्व में दर्द के लक्षन क्या है वो भी आप जान लीजीगा कंदे में दबी हुई नस्व के दर्द की वज़े से बेक्तिको दर्द सुनता और हाथ को हिलाने में परिशानी होती है इसके अलाबा मरीज़ को आगे पताये गए लक्षन महसुस हो सकते हैं हाथ कंदे की मास पुर्षियों में कमजोरी आना कंदे में हिलाने में दर्द होना गर्दन और सिर दर्द जिसकी वज़े से सर्क की एक और जुपना उंगलियों में सुनता और जुंजुरी मैसूस होना आदि कंद्य की नसों में दर्द के कारण कंद्य की नसों में दर्द कंद्यों की हड्डियों और टिसू में सूजिन की वज़े से होती है यह समस्या रीड की हड्डी और गर्दन नसों में भी उत्पन हो सकती है रीड की हड़ी में 24 हड़ियां होती हैं इससे डॉक्टर तीन भागमें विवाजित करते हैं जिनको सर्वाइकल इस्पाइन थोरेसिक इस्पाइन लिम्बर इस्पाइन कहा जाता है अब लिम्बर की कारण क्या होते हैं वो भी अब झान लीजिए गए कंदे की नसों में दर्थ होने के घरेली उपायों का आराम घरी लूपाय से आराम पाया जा सकता है इन अधिक तर लोगों को इलाज की आवश्टा नहीं होती है लेकिन जिन लोगों को कंदे में दर्द अधिक होता है डॉक्टर से सबसे पहले उन्हें परिछन कराना चाहिए इसके बाद नसों में दबाओं के कारण को पहचानते हैं यह देखते हैं कि नसों में दर्द कितने हिस्से में प्रभवित हो रहा है इसके बाद कुछ दबाओं को दे करके मरीज इलाज करते हैं कंधे को एक ही पोजिशन में रखने के लिए सपोर्ट पहने की सलह देते हैं इसके अलाबा मरीज को दबाओं के साथ कुछ एक्सेसाइज करने को बोला जाता है या कंधे की नसों में दर्द गंबीर हो तो अंतिम उपाई सरजरी ही है कंधे में दबी हुई नस विशेश रूप से सर्वाइकल स्पाइन को प्रहवित करती है सर्वाइकल स्पाइन से जोड़ी हुई नसे बे नसे होते हैं जो मस्तिक से और शरीव के अन्न छित्रों में संकेतों को संचारित करती हैं कंदे की नसों में दर्द होने के करान बताएगे इस्तिति को सामिल किया जा सकता है तो सबसे पहले होता है डिस्क का तूटना इस समस्या में डिस्क एक दूसरे के साथ घर सांग कर तूटने लगती है इसकी बज़े से भी कंदे की नसों में दर्द होने लगता है हैरिनेटिड डिस्क में एक ब्यक्त की एक डिस्क बहार निकल सकती है इसकी बज़े से नसों में दवा उत्पन होने लगता है इसकी बज़े से कंदे से हाथ उपर उठाने में दर्द होने लगता है गंभीर छोट की बजे से भी हाथ की नसों में डत की समस्य होने रखती है मुक्षूरूप से खिलाने ओंको चोट लगने की सभावना अधिक होती है गंभीर छोट टिशू में सुजन की बज das सुव के बनती हैं और नसों में द Baumu डालती हैं तो यह था हमारा आज का वीडियो आपको कासा लगा, कमेंट करके बताएं, कुछ जानना चाहते हैं, कुछ पूछना चाहते हैं, तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करके हमारे साथ पूछ सकते हैं, धन्यवाद.